ये Congress का कैसे डिबेकल हुआ जी? Congress जो है घाटी में भी कुछ नहीं कर पाई और जम्मू रीजन में बिल्कुल सिर्फ एक सीट जीत पाई।
अब ये तो Congress ही बता, Congress दिक्कत क्या है मैं बताऊं अब आपको, फ्रैंकली स्पीकिंग bjp 24 घंटे में 24 घंटे पॉलिटिक्स करती है और Congress तफरी के साथ कभी मना गया कुछ कर लिया, नहीं तो करती नहीं है कुछ, कुछ नहीं करती है। बहुत ही निकम्मी पार्टी है। मैंने मिसाल के तौर पे कुछ महीने पहले मैंने एक इशू दिया था इनको पुलवामा का। अगर ये पॉलिटिक्स कर रहे होते विपक्ष की तो ये उसको पकड़ लेते पुलवामा को। अकेले पुलवामा पे ही पुरानी सरकार जीत के आई थी, लेकिन <clears throat> इन्होंने एक बयान तक नहीं दिया उस मामले में। तो कुछ नहीं करते ये तो अपना खरामा खरामा राजनीति करते हैं।
क्या लगता है गुलाम नबी आज़ाद के भी बाहर Congress से हो जाने का नुकसान Congress को हुआ है?
नेचुरली वो he was a popular chief minister और उनकी अच्छी इमेज थी लोगों में।
तो मुझे लगता है कि जम्मू कश्मीर का इंटीग्रेशन देश के साथ और ज़्यादा हो, इसके लिए कश्मीर के बाहर के लोगों को क्या करना चाहिए? खास
के लोगों को वहाँ इन्वेस्टमेंट ले जाना चाहिए। तुम इंडस्ट्रियलिस्ट नहीं हो तो कॉलेज ले जाओ, कॉलेज नहीं ले जा सकते हो स्कूल ले जाओ, स्कूल नहीं ले जा सकते अस्पताल ले जाओ, और उससे फिर आपका वहाँ लोगों, लोगों में गुडविल बनेगी।
अब तो 370 की बाधा भी खत्म हो गई है।
हाँ, वो है ही नहीं बिल्कुल।
क्या लगता है गुलाम नबी आज़ाद के भी बाहर Congress से हो जाने का नुकसान Congress को हुआ है?
नेचुरली वो he was a popular chief minister और उनकी अच्छी इमेज थी लोगों में।
तो मुझे लगता है कि जम्मू कश्मीर का इंटीग्रेशन देश के साथ और ज़्यादा हो, इसके लिए कश्मीर के बाहर के लोगों को क्या करना चाहिए?
बाहर के लोगों को वहाँ इन्वेस्टमेंट ले जाना चाहिए। तुम इंडस्ट्रियलिस्ट नहीं हो तो कॉलेज ले जाओ, कॉलेज नहीं ले जा सकते हो स्कूल ले जाओ, स्कूल नहीं ले जा सकते अस्पताल ले जाओ, और उससे फिर आपका वहाँ लोगों, लोगों में गुडविल बनेगी।
क्योंकि अब तो 370 की बाधा भी खत्म हो गई है, तो अब तो ले जाने में कोई कानूनी बाधा है नहीं,
हाँ, वो है ही नहीं, बिल्कुल नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है।
दूसरा, जो कश्मीर और कश्मीरियों को लेकर के एक अजीब तरह की भावना शेष भारत में रहती है, खास करके, उसको दूर करने के लिए भी तो कुछ किया जाना चाहिए।
नहीं, वो तो देखो कश्मीर के लेवल पे तो जो हो सकता था वो उन्होंने कर दिया। पहले हम जब जाते थे तो वो पूछते थे हिंदुस्तान से आए हो, तो अब तो नहीं पूछते हिंदुस्तान से आए हो, अब तो सब एक हो गए। तो अब हमको दिखाना चाहिए बड़ा दिल और हमको वहाँ इन्वेस्टमेंट कराना चाहिए बड़े पैमाने पर।
आपको क्या लगता है कि कश्मीर की जो अशांति है उसमें चूंकि आप हेल्म ऑफ द अफेयर्स में रहे हैं, पाकिस्तान की कितनी भूमिका है?
बहुत भूमिका है। पाकिस्तान हर वक्त तलाश में रहता है कि कोई ना कोई चीज़ वहाँ ऐसी खड़ी की जाए जिससे कठिनाई पैदा हो।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाएं और Facebook पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें। 8 मिलियन प्लस सब्सक्राइबर, आपके इस भरोसे के लिए बहुत धन्यवाद।